वेलकम बैक नाजरीन एक दोबा फिर से आपको खुशामदीत कहते हैं आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग सेफ सिटी और इस वक्त हुआ जाता है हमारे एक बहुत इंट्रस्टिंग सेग्मेंट का एहम सेग्मेंट का जिसको कहा जाए जिसमें हम आपको किसी गेस्स से मिल पर रहे हैं हो चुके हैं इसी तरह से एक और प्रोजेक्ट है जिसका भी आप देखा पिछले दिनों में जिसका अफचता हुआ और वो उस हवाले से काम भी जारी है वह बात मैं कर रही हूं जी फील हॉस्पिटल्स की आप देखते हैं कि एक तो हॉस्पिटल्स मौजूद होते हैं हॉस्पिटल अपनी जगह में मौजूद होते हैं इसके साथ कुछ ऐसे हॉस्पिटल्स भी बन गए हैं जो आप को सड़कों में चलते हुए नजर आएंगे किस तरह से आप इन हॉस्पिटल्स से जाके मेडिसन ले सकते हैं क्या-क्या सहूरियात यहां फिराम की ज असलमलेकुम मैम कैसी हूं मैं चीत मैं फिर्स अवाश्ट अवरी ओम वेलकुम बोश्फू एंक्यू और मैं यह दार भी जानती है कि वक्त बहुत इंपोर्टन है बेर कोई हमारे लिए वक्त निका ले तो हम उसके कजर दाना बेलकू बेलकूल थैंक्यू ऑर्फ्ट सब्स पंजाब की जानब से फिल्ड हॉस्पिटल की सारी जितनी भी सहुलियात हैं सर्विसेज़ हैं वा इक मिनी हॉस्पिटल की शकल में सड़क पे आपको अवेलेबल हो लोगी और यह नहीं के आपको बिल्कुल रोड पे अवेलेबल हैं यह उन फार फ्लंग एरियास में उस कम् करते हैं जिनके पास बेसिक सेहत की सहुलियात अपने इर्द गिर्द मुफ्त मुझूद नहीं है और वो इस वजह से हॉस्पिटल में नहीं जाते हैं कि उनको एक्सेसिबिलिटी का इशू है या अवेलेबिलिटी का इशू है तो हम उनके दोर स्टेप पे जाके की जारी है जो तर्शी के रॉस्पिटल की तो नहीं लेकिन बेसिक सहुलियात जो हैं महाँ पर सारी मुझूद है अच्छा मैं भी अब जिकर करें थी इंडस हॉस्पिटल के हवाले से तो मुझे बताईगा कि इस प्रोजेक्ट में इस इंडस जो हॉस्पिटल इसका बेसि है इस इस दो को जो आघकन खाते हॉस्पिटल गेर्मेंट के साथ टेक्नीकल पार्ट्ने मुझे रह ऊंडसिटी बेंक करना इंडस प्रोजें एस इंडस हॉस्पिटल अधियाविगुकर इस फिल्ट में छेंट करना था जो उसको फीड मैं इनिस सा से हॉस्पिटल का है कि पाइसे आप बतारी थी कि जो लोग हर कोई इससे फिसलिटेट नहीं हो सकता है हर टीस को यह मदद फराम नहीं कि जाएगी यह स्कोए बुछ एसे कम्यूनिटी जो लोग जा सकते हैं उनके लिए भी है अगर कोई पेशन्ट आ जाता है तो ऐसा नहीं है कि उसको refuse कर दिया जा के साथ मिलके हम उन एरिया को इडेंटिफाइ करते हैं जो दूर दरास गाओं है जहां पर सहत की सहुलियात मौझूद नहीं है तो जब उन तक यह गाड़ी पहुंचती है तो जो आसपास की कम्यूटि यह उसको उसको रीच आउट कर सकती है इसके लावा तो ऑपन-फॉर-aul आए तो फोर आगे पोरे शहर का राउंड लगाएगी तो यह गाड़ी जो है फीड हॉस्पिटल एक्चली यह डिप्लाइ ही उन एरिया में किया जाता है जहां पर वो जो क्यों के नीडी है और जो डिजर्विंग है तो ओविसली वो लोग से लिए रहे हैं तो पहले फेज में कितने feel हॉस्पिटल का क्या ममल में लाए जाएगा या लाएगा यह नाजारी आगा इनौबरेशन से एक था पहले हमने इसको एसे ट्राइल के वह कुम्यूटी मे यह 14 शहरों में स्टार्ट हुआ था इस वक्त करंटली यह 17 डिस्ट्रिक्स में ऑपरिशनलाइज था पंजाब के अच्छा लाहूर में है लाहूर समेट 17 शहरों में इस वक्ति ऑपरिशनलाइज करना है ठीक है और 17 में यह हो चुका है पुली ऑफर सर्विसेज दी जारी है और जो इसमें दूसरी सहूलियात है तो यह भी हमारे नाजरीं से शेयर करें किस हद तक लोग इस चेक अप हो गया या कोई टेस्ट वगड़ा है कि वह सहूला दी रहा दी तो बिल्कुर जैसे मैं ने शुरू में बताया कि एक मिनी हॉस कि अणेनल जो भी आपकी कम्प्लेंट्स होती है पेशेंट की वह इसके साथ लैब टेस्ट जिनमें अगुर्धों का टेस्ट है ल्येफट है आफ त हैं जिगर के टेस्ट है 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 ने सथ सब्सक्राइब का पुरा देपार्ट्मेंट है है मारे पास यहीं इस वील्ड हॉस् अन्टीन पोस्टनेटल चाइल केर से स्पैसिफिक्ली निश्डरिशिन के हवाले से कांस्लिंग जाती है मतलब यह वह बात है कि और फिर इसमें प्राइविसी भी है फीमेल पेशेंट जो है वह वह अगर करवाना चाहती तो इसको कोई फोर्स निहीं कर सकता कि आप मो के पास मैं जरा यह सोच रहा था कि आम हस्पतालों की तरह ही इसका structure भी डिफरेंट है कुछ इसका structure आम हॉस्पिटल की तरह है या यह सिर्फ यह एक गाड़ी के अंदर यह एक जगा पर फिक्स नहीं है और गाड़ी मैं किस तरह है कि आटेनर मैं पायोगा है भी जग्स तरह भी जग और यह formosa से उससे थोड़ा सा बढ़ा है अगर आप लिए फर्स टेट के लिए भी वहां पर हर तरह की सहूलत मौझूद है क्योंकि आसपस किसी भी तरह के और पिर यह कि यह जो हमारे फिल्ड हॉस्पिटल्स है यह किसी किसम की कोई सब्सक्राइब करें लिए फुल टाइम रेड़ी है यह कोई पूरा एक होस्पिटल्स है क्योंकि उसमें स्टाफ के लिए माइक्रोवेव और फ्रिज की भी सहूलत है कि जब उन्होंने अपना लांच और वह सब गरम करना तो उसके लिए चायशायका रेंच सारा उसमें इसन वेब साइड है जिसके थूए अधर अधर नहीं है लेकिन जब इस एरिया में यह जाता है फर्स करें के कोई पेशेंट है कि हम तो वहां पर तीन दिन है यह दो दिन है प्लान के अकोर्डिंग लिए तो बहुँ पेशें जो है फॉल्व आप के लिए आना चाता है तो तो इसमें medical team के इलावा हमारी administrative team भी है, हमारे coordinators है, हम उनका number पेशन्ट को दे देते हैं, तो पेशन्ट जो है उसको phone करके पूछ सकता है कि जी आज आज आप कहां पर हैं, वो उससे 5 km या 10 km आगे उस location से आगे होगा, तो वो उसको फिर वहां पर जाके वो follow up अपना करवा सकता है, मैम कितने doctors हैं जो इस field hospital के मौझू है, एक field hospital में एक male doctor है, एक female doctor है, एक LHV है, जो गाइनी और female और जो बच्चों की जच्चा बच्चा की जो निग्यदाश्त है, उसका portion जो है manual वो कवर करती है, और बाकी medical staff है, lab का, x-ray का dispenser है, हमारी field hospital में एक छोटी सी dispensary है, जिसमें हर तरह की दवाईयां जो government की तरफ से free provide की गई है, वहां पर store होती है, एक हफ़ते की medicine हम उसमें maximum एक हफ़ते की medicine field hospital में होती है, बाकी हमारा वेर houses हैं, सरगोदा में, डी जी खान में, लाहूर में, फैसलाबाद में, तो चार चर्च शेरों के हमने cluster बनाया है, फिर उन शेरों को medicine वहां से weekly basis पर deliver की जाती है, जो कि यह सायरा government का ही initiative है, तो आप पिर इसके कोई fees वगरा भी नहीं होगी, जो हमें total free of cost है, प्रोटोकोल के साथ हमें government hospitals वाली free services फुल प्रोटोकोल के साथ में लेगे, अच्छा पीड़ी पर जाता है, जो जो दूर दरास आप रहता है, जो कि जो ट्रैवल करने का हस्पताल का सफर होता है, गहंटे दो गहंटे का सफर करके मरीज को रेके जाएं वहाँ, उनके लिए यह समूलत जाएं हम आपके पास आते हैं, और इसका बहुत बड़ा मकसद यह भी है कि बहुत सारे patient इस वज़ा से भी नहीं जाते जैसे आपने का इस्यू है, पैसों का भी फिनांशल प्रॉब्लम भी है कि मैं इतनी दूर नहीं आज में यह काम कर लूँ तो पैसे बच जाएंगे अगर मैं hospital, तो उसकी जो बीमारी है वो बिगड जाती है, तो हम उसको अगर ट्रीट कर लेंगे तो जो टर्शी के और हॉस्पिटल्स हैं, बड़े hospital उनका burden भी काम हो जाएगा, वो जो बीमारी खराब करके अपनी वहां पर लेकर जानी है उस patient ने, अगर वो on the spot अगर जैसे खांसी है बजाए इसके कि वो चेस्ट infection और TB ही है, तो वो यहीं पर diagnose हो जाएगी, बजाए इसके कि वो बिगड़ जाए उसकी हालत ना, तो यह टर्शी केर पर burden भी इसका काफी काम होगा, बहुत जादा सुनके बहुत खुशी भी हुई और इसकी डीटेल जानके भी, आखिर में आप मैम कोई पैगाम देना चाहें, हमारी देखने वाले लोगों को इस प्रोजेक्ट के हवाले से कुछ गाइड करना चाहें तुकाएंगे, पैगाम यही है कि यह गवर्मेंट का आपके लिए बड़ा अच्छा इनिशेटिव है, उन लोगों के लिए जो लोग है, 10 अच्छा सर्विसी जो है, उन लोगों के लिए यह बची रहने देख क्यूंके बढ़ने कोई हैं कुछ ते शुक आट ख्या, alımंने रमण प्रोटोल प्रोटोक जिए प्रोटोकल में नहीं है, हमारे लिए सब पेशेंट्स पराबर हैं लेकिन इसका मकसद उन पेशेंट्स को सर्विसेज देना है जो यह सारी सहूलते अफोर्ड नहीं कर सकते रहते हैं और नहीं जा सकते हस्पतालों में स्ट्रैवल की वज़ा से कॉस्ट पचाने की वज़ा से इसकी वज़ास उनकी बिमारियां जो भी स्टार्ट हुई होती है जो निश्टेज पर पकड़ना बहुत जरूरी है उसमें वह ताखीर करते हैं तो यह हस्पताल आपके पा साथ आप बने रही हैं मिलते हैं अपने नेक्स सेग्मेंट में स्टेविदास